Hello and welcome to the chemistry class once again. आज हम पढ़ते हैं कार्बोहाइड्रेट में osazone formation. तो आइए देखते हैं osazone formation क्या है और इसका इम्पोर्टेंस क्या है। <clears throat> Osazone formation is shown by reducing sugars. तो जो रिड्यूसिंग शुगर्स होते हैं वो osazone formation प्रदर्शित करते हैं, यानी जिनमें कार्बोनाइल ग्रुप फ्री होता है और ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज नहीं बना रहा होता है वो उन्हें रिड्यूसिंग शुगर कहा जाता है और वो osazone formation दिखाते हैं। यानी या तो एल्डिहाइडिक ग्रुप हो या फिर कीटो ग्रुप हो उस शुगर मॉलिक्यूल में, तो फिर वो osazone formation प्रदर्शित कर सकता है, एग्जिबिट कर सकता है। एंड सच शुगर्स, इस तरह के जो शुगर्स हैं जिनमें कार्बोनाइल ग्रुप जो एल्डिहाइडिक कार्बोनाइल ग्रुप हो या कीटोनिक कार्बोनाइल ग्रुप हो, वो अगर फ्री हो, ये वाला ग्रुप एल्डिहाइडिक या कीटोनिक ग्रुप यानी कार्बोनाइल ग्रुप अगर फ्री हो, ऐसे शुगर्स को रिड्यूसिंग शुगर्स कहा जाता है। Osazones are derivatives of carbohydrate. Osazone जो है वो कार्बोहाइड्रेट के ही व्युत्पन्न है और उनके द्वारा कार्बोहाइड्रेट की पहचान की जाती है, की जा सकती है। Osazone is formed uh, when reducing sugars are reacted with excess of phenyl hydrazine at boiling temperature. यानी बॉइलिंग टेम्परेचर, बॉइलिंग जहाँ पर बॉयल होता है क्वथनांक के आसपास का जो ताप होता है उसमें यानी आधिक्य में एक्सेस फिनाइल हाइड्रोजीन के साथ अगर रिड्यूसिंग शुगर का रिएक्शन करवाया जाए तो ऐसी हालत में osazone formation होता है। Osazones are brightly coloured और हाईली कलर्ड क्रिस्टलीन कंपाउंड्स। तो osazone जो है वो बहुत चमकीले रंगों वाले, ब्राइट रंगों वाले और अधिक कलरफुल, काफ़ी अच्छे रंग वाले क्रिस्टलीय यौगिक होते हैं। और osazones are used to identify carbohydrates as their derivatives. और ये कार्बोहाइड्रेट के व्युत्पन्न माने जाते हैं क्योंकि ये क्रिस्टलीय हैं, यानी ठोस हैं, क्रिस्टलीय हैं, पृथक्कृत किए जा सकते हैं और इनका रंग भी काफ़ी ब्राइट या चमकदार रंग होता है, रंग काफ़ी रंगीन होते हैं, जिससे कार्बोहाइड्रेट की पहचान की जा सकती है। तो इस वजह से osazone इम्पॉर्टेंट है। तो आइए देखते हैं। <clears throat> देखिए, मोनोसैकेराइड्स के एग्जाम्पल के द्वारा हम इसको समझा सकते हैं, जैसे एल्डोज हो या कीटोज। एल्डोज यानी जिसमें एल्डिहाइडिक ग्रुप हो जिस कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल में, और कीटोज यानी कीटो ग्रुप हो, उसका एक्सेस ऑफ फिनाइल हाइड्रोजीन यानी अधिक्य में फिनाइल हाइड्रोजीन के साथ उसको गर्म किया जाए तो osazone डेरिवेटिव प्राप्त होता है जो कि क्रिस्टलीय है और रंगीन है।
इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं, जैसे यहाँ पर हमने एल्डोज लिया, देखा, देख सकते हैं कि आप सी एच ओ ग्रुप यानी कार्बोनाइल ग्रुप या एल्डिहाइड ग्रुप यहाँ पर है, यहाँ पर कीटो ग्रुप है। इस प्रकार के एल्डोज या कीटोज जो दोनों ही रिड्यूसिंग शुगर्स हैं, क्योंकि ये टॉलेंस रिएजेंट को रिड्यूस कर देते हैं या दूसरे रिएजेंट्स को ये रिड्यूस कर देते हैं ऐसे वाले कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल्स, क्योंकि इनके पास फ्री कार्बोनाइल ग्रुप है जो कि ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज में बंधा हुआ नहीं है। तो ऐसे में फिनाइल हाइड्रोजीन के साथ अगर हमने रिएक्शन करवाया इसका तो osazone जो है व्युत्पन्न प्राप्त होता है। यहाँ पर जो ये डैश डैश करके लिखा हुआ है, जो दिखाया हुआ है, यानी ये ग्लूकोज या कोई भी दूसरा कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल है, उसका जो रेस्ट ऑफ the structure, उसका जो बाकी संरचना है वो इस प्रकार से दिखाई गई है। और यहाँ पर भी जब आप नोट्स बनाए तो वो बाकी संरचना नीचे इस तरह से होती है, जो कि यहाँ पर दिखाने से छूट गई है, लेकिन इस तरह से डैश लगाकर आप जैसे यहाँ लिखा गया है ठीक उसी प्रकार से यहाँ पर भी डैश बनाए और वो osazone है, क्योंकि बाकी मॉलिक्यूल में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है इसलिए उसको यहाँ लिखने की आवश्यकता नहीं है। तो इस प्रकार से osazone बनता है। It appears that phenyl hydrazine acts as an oxidising agent. ये महसूस हो सकता है कि फिनाइल हाइड्रोजीन जो है वो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, क्योंकि वो सी एच ओ एच को सी डबल बॉन्ड ओ में कन्वर्ट कर रहा है। लेकिन जब इसकी क्रियाविधि हम पूरी तरह से पढ़ते हैं डिटेल में, तब हम देखते हैं कि it becomes clear that it is a reducing agent. तो हम देखते हैं कि ये रिड्यूसिंग एजेंट है क्योंकि फिनाइल हाइड्रोजीन का जो इलेक्ट्रॉन्स है, नाइट्रोजन के ऊपर जो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो कार्बन को देकर वो बंध बनाता है, जो कि इसका जब डिटेल मैकेनिज्म कोई पढ़ता है तो वो बात क्लियर हो जाती है। मैकेनिज्म ऑफ osazone formation आज हम पढ़ते हैं। चलिए ये देखिए, ये कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल लिखा हुआ है और आगे से आगे ये मॉलिक्यूल है। सिर्फ सी वन और सी टू से हमें लेना, यहाँ पर पढ़ाई करनी है, osazone formation की स्टडी करनी है। और जो बाकी जो मॉलिक्यूल है उसमें क्योंकि कोई परिवर्तन नहीं आता इसलिए उसको आर ग्रुप के द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है, जैसे कि यहाँ पर हमने दिखाया है। तो इस तरह से हम एक एल्डोज को लिया गया और ये इक्विवेलेंट है इस संरचना के, जहाँ ये जो बाकी जो संर-, जो संरचना है, बाकी जो हिस्सा है मॉलिक्यूल को, उसको आर के द्वारा प्रदर्शित किया गया है। तो हम देखते हैं कि this is aldehydic group और हमें मालूम है कि जो कार्बोनाइल कार्बन है वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है और ये है पहला मॉलिक्यूल फिनाइल हाइड्रोजीन का जो कि नाभिक स्नेही आक्रमण करता है इस कार्बन के ऊपर अपने इलेक्ट्रॉन्स के द्वारा, और ये कार्बन नाइट्रोजन बॉन्ड बनता है। यहाँ देखिए, ये जो नाइट्रोजन है जिस, जो, जिसके ऊपर इलेक्ट्रॉन का आधिक्य है और हाइड्रोजन जिसके ऊपर इलेक्ट्रॉन न्यून है। तो यहाँ पर भी इलेक्ट्रॉन कमी की कमी है और ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन का आधिक्य है। तो अपने इलेक्ट्रॉन्स के द्वारा ये कार्बोनाइल कार्बन पर बंध बनाता है, इलेक्ट्रॉन्स देता है और इस प्रकार का इस, ये जो इंटरमीडिएट है, मध्यवर्ती यौगिक हमें प्राप्त होता है। आगे देखिए ये बबल्स के द्वारा, बबल के द्वारा ये जो रेड कलर का जो बबल है इसके द्वारा वाटर मॉलिक्यूल का अल्फ़ा बीटा एलिमिनेशन प्रदर्शित किया गया है। यानी इस कार्बन से ये इस कार्बन से OH ग्रुप और उससे बंधे हुए जो नाइट्रोजन है उससे हाइड्रोजन यहाँ से दोनों निष्कासित होते हैं। तो ये एक कार्बन और ये नाइट्रोजन जो कि आपस में सिंगल बॉन्ड के द्वारा बंधे हुए हैं और नेबरिंग एटम्स हैं, निकटवर्ती एटम्स हैं। तो इसमें इन दोनों में से एक एक समूह, इसमें से नाइट्रोजन में से H और कार्बन में से OH अगर निष्कासित हो रहे हैं या एलिमिनेट हो रहे हैं, इस तरह के एलिमिनेशन को अल्फ़ा बीटा एलिमिनेशन कहा जाता है, जिसके फलस्वरूप as a result of which carbon और नाइट्रोजन के बीच में एक डबल बॉन्ड बनता है, क्योंकि दोनों ही एटम्स में से एक एक ग्रुप चला गया है और ये दोनों आपस में डबल बॉन्ड बना लेते हैं। तो इस तरह से हमें ये फिनाइल हाइड्राजोन जो है इंटरमीडिएट हमें प्राप्त होता है। और आप देखिए जो सेकंड नंबर कार्बन है, ये जो दिखा रहा है सेकंड नंबर कार्बन, इसका जो कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स कार्बन और कार्बन में शिफ्ट हो रहे हैं, जो कि इस रेड एरो के द्वारा दिखाया गया है, जिससे ये सी डबल बॉन्ड सी बनता है। और साथ ही साथ इस कार्बन पर फाइव बॉन्ड्स नहीं हो सकते क्योंकि यहाँ पर एक डबल बॉन्ड बन रहा है, इसलिए ये जो कार्बन नाइट्रोजन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स हैं वो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में एक बॉन्ड बनाता है, जिससे यहाँ पर सी और नाइट्रोजन के बीच में हो गया सिंगल बॉन्ड। और साथ ही ये जो नाइट्रोजन है जिसके पास कोई हाइड्रोजन नहीं था, उसने अपने इलेक्ट्रॉन्स नाइट्रोजन को दिए और एन एच बॉन्ड एक नया बना। और यहाँ से ये जो carbon nitrogen carbon hydrogen bond है, ये कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड टूट जाता है, जिसका हाइड्रोजन इस नाइट्रोजन के साथ जाके जुड़ जाता है और ये एन एच बॉन्ड नया बनता है। तो ये जो प्रोसेस है इसको एमाडोरी रीअरेंजमेंट कहते हैं, जो कि यहाँ तक है। आप देखिए फर्दर जो है कार्बन कार्बन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स कार्बन और ऑक्सीजन में शिफ्ट हो जाते हैं और ये जो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का जो बॉन्ड है उसके इलेक्ट्रॉन्स फिर ये नाइट्रोजन के बीच में जाके शिफ्ट हो जाते हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं कि ये बॉन्ड टूट रहा है और साथ ही साथ नाइट्रोजन नाइट्रोजन बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स क्योंकि कार्बन और नाइट्रोजन में शिफ्ट हो रहे हैं, तो यहाँ सिंगल बॉन्ड था, यहाँ एक और एक और बॉन्ड शिफ्ट हो रहा है, तो नाइट्रोजन और कार्बन के बीच में फिर दोबारा डबल बॉन्ड आ गया।
आप देख सकते हैं कि ये जो डबल बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स है कार्बन और कार्बन के बीच में, ये शिफ्ट हुए हैं कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में, जिसकी वजह से सी डबल बॉन्ड ओ बना। लेकिन इसी के साथ आप देख सकते हैं कि C six H five N H two ये जो हिस्सा है टूट कर निकल आता है, क्योंकि ये बॉन्ड भी टूटा, ये बॉन्ड भी टूटा, ये नाइट्रोजन के साथ हाइड्रोजन का बॉन्ड बना और एनिलीन यहाँ से निकल कर आया। तो यहाँ से यहाँ तक जो परिवर्तन है वो एमाडोरी रीअरेंजमेंट के नाम से जाना जाता है, जिसके फलस्वरूप हमें इमिनो कीटोन प्राप्त होता है। इमिनो कीटोन बनने के बाद second molecule of phenyl hydrazine जो है वो न्यूक्लियोफिलिक अटैक करता है फिर दोबारा कार्बोनाइल कार्बन के ऊपर, और uh, फिर उसमें से वाटर मॉलिक्यूल इस प्रकार से एलिमिनेट होता है जैसा कि इससे पहले हमने इस जगह पे देखा था और इस जगह पे देखा था, और इस तरह से दोबारा सी डबल बॉन्ड एन बन जाता है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर कार्बन और नाइट्रोजन के बीच में डबल बॉन्ड है और यहाँ पर हाइड्रोजन है। तो थर्ड मॉलिक्यूल ऑफ जो फिनाइल हाइड्रोजन है, देखिए यहाँ second molecule of phenyl hydrazine जो इस कार्बोनाइल कार्बन के ऊपर अटैक किया था, और यहाँ पर third molecule of phenyl hydrazine है जो, जो कि फर्स्ट कार्बन के साथ दोबारा रिएक्ट होता है। और यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो C six H five N H N H two जो फिनाइल हाइड्रोजन का जो एन एच टू है, यहाँ से एक हाइड्रोजन लेकर एन एच थ्री के रूप में बाहर निकल आता है। और ये जो नाइट्रोजन है इमिनो कीटोन का जो नाइट्रोजन था, ये इमिनो नाइट्रोजन जो है वो इस फिनाइल हाइड्रोजन के नाइट्रोजन के साथ ये नाइट्रोजन नाइट्रोजन बॉन्ड बना लेता है। तो ये जो कंपाउंड हमें मिलता है वो osazone कहलाता है, जो सी वन और सी टू के बीच में बना है फिनाइल हाइड्रोजन के एक, दो और तीन मॉलिक्यूल के साथ रिएक्ट करने के पश्चात। ये जो osazone है इसके अंदर जो आर ग्रुपिंग थी वो उसमें कोई चेंज नहीं आया है, तो एज सच उसको हमने यहाँ लिखा हुआ है। तो किसी भी कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल या ग्लूकोज जैसे फ्रुक्टोज, इनके साथ जब आप लिखते हैं तो सिर्फ दो जो फर्स्ट टू कार्बन है उनके साथ आप इस osazone का फॉर्मेशन दिखा सकते हैं, बाकी वाले जो मॉलिक्यूल का हिस्सा है उसको एज सच नीचे छोड़ सकते हैं। तो इस प्रकार से ये osazone बनता है। देखने से ये लगना लग सकता है आपको कि आगे भी सी एच ओ एच है, सी एच ओ एच के और भी जो जो पोर्शंस हैं वो कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल के अंदर हैं। तो इसी तरह से दोबारा फिनाइल हाइड्रोजन के साथ उन सी एच ओ एच का रिएक्शन हो जा सकता है, और अगर ग्लूकोज है तो हेक्सा जो फिनाइल हाइड्रोजन हमको प्राप्त हो सकता है। लेकिन ऐसा नहीं है। ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि फर्दर जो है किलेशन होता है या स्टेबलाइजेशन ऑफ ये osazone होता है रिंग फॉर्मेशन के द्वारा, और जिस वजह से फर्दर रिएक्शन नहीं होता। So let us see how it happens.
देखिए, it might appear that Amadori rearrangement may keep on repeating. ऐसा लग सकता है कि जो एमाडोरी रीअरेंजमेंट है वो रिपीट हो सकता है and all C H O H groups of monosaccharide, जितने भी C H O H group हैं मोनोसैकेराइड मॉलिक्यूल के अंदर वो सब फिनाइल हाइड्रोजोन बनाएंगे, फिनाइल हाइड्राजीन के साथ रिएक्ट करके फिनाइल हाइड्राजोन बनाएंगे। For example glucose should give hexaphenyl hydrazone. तो ग्लूकोज के पास क्योंकि uh, पांच ओ एच ग्रुप हैं और एक कार्बोनाइल ग्रुप है, तो टोटल मिलाकर हेक्साफिनाइल हाइड्राजोन ग्लूकोज दे सकता है। लेकिन but further reaction does not take place. लेकिन इससे जो तीन मॉलिक्यूल ऑफ फिनाइल हाइड्राजीन से जो फिनाइल osazone बना है उससे आगे रिएक्शन नहीं होती है। इसका कारण क्या है ये देख लीजिए, stabilization of osazone by chelation. तो जो एक कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन होता है इस प्रकार से, जो कि सॉलिड स्टेट में ये कॉम्प्लेक्स का स्ट्रक्चर है और ये एक रिंग्ड कॉम्प्लेक्स है इस तरह से जो बने हैं, और जो ये डॉटेड लाइन है वो दिखाते हैं कि कॉम्प्लेक्सेशन या किलेशन हो रहा है। और ये देखिए कि ये जो है पहले और ये this is one carbon C H two O जो सिक्स्थ कार्बन है ये ये फिफ्थ कार्बन है, और इसके बाद देखिए ये दो और कार्बन है, यानी पांचवा, छठा, पांचवा, चौथा और तीसरा। तो ये यहाँ पर टोटल कार्बन है वन, वन, टू, थ्री, फोर, ये चार कार्बन इतने में हैं, और उसके बाद ये है फिफ्थ एंड सिक्स्थ कार्बन। तो ये देख सकते हैं कि आप इस तरह से जो फर्स्ट और सेकंड कार्बन के बीच में जो osazone बना है वो आपस में एक दूसरे से इस तरह से जुड़े हुए हैं कॉम्प्लेक्सेशन के द्वारा। इसी प्रकार से सॉल्यूशन में ये संरचना है और वो भी यही है कि फर्स्ट और सेकंड कार्बन के बीच में जो osazone formation हो रहा है वो नाइट्रोजन आपस में नाइट्रोजन हाइड्रोजन बॉन्ड जो इंटरमी जो निकटवर्ती जो कार्बन है उनके बीच में जो नाइट्रोजन और हाइड्रोजन है उनके बीच में ये बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा है, जिसका एक और स्ट्रक्चर इक्विलिब्रियम में जो है वो इस प्रकार से है। तो ये तीनों स्ट्रक्चर्स जो हैं वो ये दिखा रहे हैं कि इस तरह से रिंग्ड कॉम्प्लेक्स संकुल बन रहे हैं, और इन सॉल्यूशन सॉल्यूशन में ये तीनों संरचनाएं, तीनों जो स्ट्रक्चर्स हैं वन टू एंड थ्री, वो इक्विलिब्रियम में एक दूसरे के साथ या साम्यावस्था में एक दूसरे के साथ होते हैं, जिस वजह से फर्दर जो आप कह सकते हैं चौथा, पांचवा या छठा या सातवां फिनाइल हाइड्रोजीन का मॉलिक्यूल कार्बोहाइड्रेट मॉलिक्यूल के साथ रिएक्ट नहीं करता, रिड्यूसिंग शुगर के साथ रिएक्ट नहीं करता। सो I hope आपको आज का मटेरियल समझ में आया होगा। फिर भी अगर कोई आपको डाउट रहता है आज के सब्जेक्ट टॉपिक के रिगार्डिंग इससे इससे जुड़ते हुए, तो फिर आप मुझे एक पर्सनल नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं। Thank you for being with me.